हेलो दोस्तो वेलकम बेक टो अवर यूट्यूब चैनल दा प्रॉप्टी सफारी और आज मैं आपके लिए एक बहुती स्पेशल वीडियो लेके आया हूँ आज की वीडियो स्पेशली उन लोकों के लिए जिनको प्राइस नहीं लोकेशन मैटर करती है जी हाँ दोस्तो आज हम आगए हैं मोहली के सबसे प्राइम लोकेशन सेक्टर 82 में जहाँ पर हमारे पाश लग्जरी 3BHK और 3 प्रस 1BHK के फ्लैट सब लेबल है तो दोस्तो हमारे इस प्रोजेक्ट का नाम है दमेडेलियन ये सेक्टर 82 मोहली में बना हुआ है अगर मैं इसकी कुछ कनेक्टिविटी की बात करूँ तो ये आगे हमारे कमर्शियल्स ये चेंडिगर्ड इंटरनेशनल एरपोर्ट से सिर्फ 5 मिनिट की दूरी पे है यहाँ पे आपको स्कूल्स मिल जाएंगे इंटरनेशनल स्कूल्स अवलेबल है आईटी हब यहाँ पे अवलेबल है पूरा आईटी सिटी जो है हमारे प्रजेक्ट से 0 मिनिट की दूरी पे है और अगर आप मैं एरो सिटी की बात करूँ तो ये देखिए दोस्तों ये है हमारी एरपोर्ट रोड और एरो सिटी सिर्फ एक मिनट की दूरी पे रहेगा ये आगी हमारी अमेटी यूनिवस्टी ये भी सिर्फ एक मिनट की दूरी पे जो है हमारे प्रजेक्ट से बनी हुई है यह देखे यहां से हमारा प्रोजेक्ट भी आप देख सकते हैं और यह आगया हमारा International School Manov Ratna International School जो है यह है हमारे प्रोजेक्ट की साइट दोस्तो 22 स्टोरी की हमारी बिल्डिंग रहेगी जो प्रोपर ली एक मैवान कंस्ट्रक्षन से बनाई हुई है यहाँ पे आपको जो है प्रोपर लिए ग्रीन पार्क मिलेगा यह हमारे प्रोजेक्ट की प्रोपर साइट जो है आपकी स्क्रीन पे है इस प्रोजेक्ट में दोस्तों हमारे पास 3BHK, 3-1BHK, 4BHK अवलेबल है और यह हम अपनी लोबी से आगे है हमारे सैंपल फ्लेट की ओर यह है दोस्तों हमारा 1995 स्केर फिट में बना हुआ एक 3BHK का फ्लेट एंटर्स करते ही हमारा ड्रोइंग रूम आ जाता है और एक्स्ट्रीम राइट में हमारा एक स्टोर रूम जो है हम आपको प्रोवाइट कर रहे है हमारा जो यह 3BHK प्लस स्टोर का सैंपल फ्लेट है दोस्तों इसका सूपर एरिया 1995 स्क्वेर फिट रहेगा और कवर एरिया जो रहेगा 1728 स्क्वेर फिट कर रहेगा ड्रोइंग रूम की बात करूं तो ड्रोइंग कम डाइनिंग रूम जो है हमारा 26 बाइ 11 कर रहेगा जहां पर आप देख सकते हैं आपको एंपल स्पेस मिल रही है और साथ में ही हमारी एक बैलकनी एरिया जो रहेगा हमारे ड्रोइंग रूम के साथ कनेक्टिड रहेगा हमारी यो पूरी ये साइट है दोस्तो वास्तु कमपलाइंट में बनी हुई है और ये हमारा डाइनिंग एरिया जो है कनेक्टिड है और अब मैं आपको लेके चलता हूँ हमारे kitchen area की और यहाँ पर दोस्तों आपको proper एक modular kitchen मिल रहा है काफी ज़्यादा spacious kitchen है यह और साथ में हमारे पास एक balcony मिल रही है walking balcony है आप balcony का जो यह length देख सकते हैं मैं आपको proper एक balcony का view भी दिखाऊंगा तो यह आगे हमारे kitchen area के साथ connected open wide balcony है इसको आप ऐजे wet area भी use कर सकते हैं इस project के अगर मैं कुछ amenities की बात करूँ तो यहाँ पर आपको एक काफी अच्छा club house मिल रहा है आपके project के अंदर ही जहाँ पर terrace lounge, swimming pool, spa and sauna, gymnasium, barbecue areas इस type की सबी lavish facilities मिल रही है अलग से आपको एक kids area मिल रहा है और lawn tennis court, cricket, pitch, basketball court इस type की services भी आपको provide की जा रही है तो यह आगे हमारा guest bedroom जो हमारा first bedroom area रहेगा इसके अगर मैं size की बात करूँ इसका size जो रहेगा 11 बाए 15 गर रहेगा और यह भी जो है हमारी balcony के साथ connected रहेगा दोस्तो इसके साथ आपको मिल रहा है यह modern bathroom area आप देख सकते हैं इसको कितने अच्छे तरीके से हमने design किया कितनी ज़्याद अच्छी space मिल रही है आपको और यह अलग से sliding doors के साथ wardrobe मिल रहे है इस bathroom की size की अगर बात करूँ तो यह 8 by 11 का size रहेगा हमारे इस project के अगर मैं कुछ USP की बात करूँ तो यहाँ पे आपको सभी के सभी flats जो है corner flats मिल रहे है जी हाँ दोस्तो सभी flats हमारे पूरे project में जो रहेंगे corner flats रहेंगे कुछ इस तरीके से उनको design किया गया है ताकि आपको properly sunlight और natural ventilation मिलती रहे dedicated lobbies आपको दी जा रहे है हर tower में और यह tri city का सबसे पहला project है जिसमें double height podium parking आपको मिल रहे है यह है हमारा second bedroom जिसका size जो रहेगा 11 by 15 का रहेगा और इसके साथ भी आपको connected balcony area मिल रहे है जो six feet wide balcony area रहेगा हमारा हमारे इस project में दोस्तो जो pricing start होती है अगर मैं 3 bhk की starting price बात करूँ तो एक क्रोड 16 लाग से हमारे 3 bhk के flat start हो जाते हैं यहाँ पे 3 bhk, 3 plus 1 bhk, 4 bhk काफी सारे options अब लेबल हैं आपके लिए और सबसे जादा यहाँ पे unique चीज़ इस project की यही है कि इसकी location जो मैंने आपको वीडियो के starting में दिखाई दी तो अब हम चलते हैं अपने third bedroom की और जो हमारा last bedroom रहेगा इसके साथ हमारा जो है यह washroom area connected और अब आ गया हम अपने third bedroom की और इसकी अगर मैं size की बात करूँ तो 13 by 11 का इसका size रहेगा आप इसकी height देख सकते हैं हमारे पूरे project में जो room sizes है जो उसकी जो height है वो काफी अच्छी दी गई है यह देखिए तो अगर आप भी ऐसी prime location में अपना नया घर या अपना अगला घर या flat लेने की सोच रहे हैं तो जल्दी से जल्दी screen पे दिये गए number पे हमें contact करें मिलते हैं अगली video